टेस्टोस्टिरोन मतलब सेक्स हॉर्मोन जो है वो यदि ज्यादा मात्रा में है या कम मात्रा में है सेक्स हॉर्मोन तो उसे क्या होता है उसके बारे में मैं आज चर्चा करने वाला हूँ मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर में मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा जै 1300-1000 नैनोग्राम परदीलिटर होती है है ये रेंज में आरोधों में 50 सकंदीलिटर से कम रहती है मतलब पूरूश हरुषम्रामलों और और तो में रहता है मनलोग कम महत्र है कि अभी हम देखेंगे कि تیسٹичеلون की level blood में एक हजार नैनों ग्राम पर कील्सट कोने हैं थे या इतो क्या है कि चेरे के ऊपर ज्जादा पिंपल्स आते थे फोड़े फोड़े दिखते हैं बहुत ज़्यादा कि स्फिर फिर आकरमग्त है में व्यक्ती में वह फूरुष में even बहुत ज्जादा लड़ प्रेशर नोड़ डौन किया जाता है बहुत ज्यादा सेक्स ड्राइवे सेक्स करने की इच्छा ज्यादा होती है अपने फूद में जो लाल रंग की रखत पेश्या रहती है और बीसी उसका काउंट ज्यादा मात्रा में होता है फिर रिस्क टेकिंग बेहिवियर जो ह है मतलब ज्यादा धोका लेने की तयारी तो ज्यादा धोका लेने की ज्यादा रिस्क लेने की तयारी जो है रिस्क मतलब कुछ गडबड़ भी हो सकते हैं ऐसे ऐसे बेहिवियर में ज्यादा वो कुट्ता है और बच्चे होने में तकलिव हो शकते हैं क्योंकि शुक्रानों वह संक्या कम सकती है तτί आ चुछु जूर ३ण जाद मात्रा मीति टेस्टोस्टिरों आप सेक्स ह़र्मोन तो प्रिब्लेंट अब यह ज्यादा मात्रा में डेस्ट तो चना की एक तो क्या कि एक एंडेनल और टेस्टिकूलर टुमर मतलब अंडरकोस जो है उसका टूमर है एडेनल ग्लैंड जो थी बॉड़ी उसका टूमर है स्टिरोइड जादा मात्रा में लिवी है स्टिरोइड ड्रॉइट जो खिलडी जो रहते प्लेर्स यह जिमनेस्टिक्स मतलब जो करते हैं वो लोग लेते हैं क्लूमीड जैसे ड्रक्स टेस्ट्स्टो स्प्लीमेंटीशन वाहर से लेते कि ताक्त एनरजी बार से लेते थे तो वह प्रोब्लम्र्म हो सकता है टेस्ट्स्ट्स्ट्रों के जेल अप्लाय करते हैं आप तो ये सब जो है वो टेस्टोस्टेरON ज्यादा लेने से हो सकता है प्राब्लम होता है अभी हम देखेंगे कि यह ज्यादा लिया तो क्या होता है एक ऐसा स्टुडी है कि जिसमें पूरुशों को टेस्ट्रोस्ट्रोन जरुवत नहीं जित भी बाहर से दिया और जब उनको बाहर से दिया तो वो स्टडी में ऐसा पाया गया कि 88.4 परसें पुरूज जो थे उनकी शुक्राणू की संख्या एकदम कम हो गई खतम ही होगी शुक्राणू खतम हो गई उनके वीर्य में से अजो स्पर्मिय हो गया और फिर ये टेस्ट्रोस्ट्रोन थेरेपी जो बाहर से दी थी वो जब बंद कर दी गई तो छे महने बाद उनका स्पर्म काउंट जो है वो नॉर्मल हो गया 65 परसेंट लोगों का तभी मतलब 20 टका लोग ऐसे थे अप्रॉक्सिमेटली कि जिनका बा आज कि अर्विन देखेंगे अरो तो में टेस्टोस्ट्रोन लेवल ज्यादा होती है तो किया उसका असर होता है पतलब 59 naagen और टीलिटर से इसी टेस्टोस्ट्रोन की लेवल और्लसमे ज्याना है तो क्या क्या होता है, एक तो बहुत ज्यादा बाल, जहां नहीं होना वहां आते हैं आवडों को, जैसे दाड़ी दीखती है कुछ औरतों को, पिर चेरे के उपर फोड़े होते हैं लाल रंग के फोड़े, ऐसे एक नी, फिम्पल्स हो जाते हैं उनका आवाज जो है, वो विमारी होती है दूसरा है के अधरेनल ग्लैंड होती हैं और अम चाहिए डिकथा है। और आaments हमें हहता है। कि कारण क्या है एक तो है PCOD और तुमें जो ओवरीज की बिमारी होती है दूसरा है कि अद्रेनल ग्लैंट होती है अंदर अपने आगरंधी है उसका है पर प्लाश है मतलब ज्यादा मातरा में बड़ा बड़ी हो जाना वो ग्लैंट कि ओवरी एंशिस्ट ओवरी जो रहती है जास ट्रीवी टायरते उसका कैंसर उसका सिस्ट और अनेबॉलिक स्टेराइड बाहर से लेना स्ट्यॉरी लेना बाहर से उसके वज़े से हाय टेस्टोस्ट्राइड और तुमें दिखाए देता है तो देखा है कि और तुमें अशर तो क्या होता 이제 में कम काल गाम नियरे एक आगरी टि निए होता और में कम रहां टेपरेशन आदा है ठककान अंधि यह ए यह तो यह लो इससरा लीवल रहा तो आज वह तो मैं दिखाई दे लक्ष जे त formats कि यह चाहता है तो दृहें कि आम रहा वरुतों में क्या कारणें उन्हें देखा तो यह हो गया वरुतों का अभी हम देखेंगे कि मर्द में पुरुशों में यदी टेस्टोस्टेरोन लेवल की मात्रा कम हो जाती है आए शेक्स हर्मोन कम हो जाते हैं तो उसका क्या आफर होता है कि की माता है कि जो लेवल टेस्टोस्टेरोन की 20 22 25 यह उमर में होती और लेवल नेचरली 40 की उमर में रहती्य पचास की उमर में रहेगी नहीं मगर पहले से ती और кл down- Ol ती कम है तो नेजरली दाड़ी के बाल कम आना, दाड़ी कम रहना, फिर स्नायू जो रहते हैं, मसल मास, वो कम दिखना, डिप्रेशन, निराशा की बिमारी, डिप्रेशन की बिमारी, लक्ष एकाग्र नहीं होना, कॉंसेंट्रेशन नहीं होना, स्तन बड़े हो जाना, ब्रेस्ट इनलाज्मेंट, नपुल सकतो, मतलब लिंग में कट्रोधा नहीं आना, ठकान आती है, फिर बॉड़ी में ऐसे गर्मी महसूस होती है, होट फ्लेश, सेक्स ड्राइव जो है, सेक्स करने की इच्छा वो कम हो जाती है, ताकत कम हो दिए, तो यह जो है, यह लक्षन है, टेस्ट्रोस्ट्रोन कम रहे नहीं, हैंना, हमको बहुत बार ऐसा लगता है, कि आदमी को हुआ क्या, 40-45 साल का है, बाकि तो सब नॉर्मल है कुछ दिखाय देता नहीं है, सब टेस्ट नॉर्मल है, और हम टेस्ट्रोस्ट्रोन करते हिए एकदम कम मातरा में दिखाय देता है, टेस्ट्रोस्justरोन दे दो हौ अच्छा हो जाता है, बहुत बार ऐसा होता है कि सेक्स के लिए हमारे पास में लोग आते हैं, सेक्स 20-50 साल के बाद में टेस्टेसरां की लेवल और कम-कम होना चालो जाती है, फिर दूसरा कारण है मोटापा, जैसा मोटापा कारण है, वैसे ही बहुत जादा वजन कम रहा, बहुत कम वजन है, वो भी यह कारण हो सकता है, थेशिए को इसजिए है, स्मोकिंग, धुब्रबांद, टेस्टीस खावा लग गया, यह टेस्टीस का इंजिरी हो गई, यह टेस्टीस जो है, अंडाश है वो नीचे आया नहीं पेट में से वो पेट में है नीचे खाली है फिश्वी जो थैली है वो खाली है वो सकता है टेस्टिकुलर कैंसर है तो तो HIV AIDS है या कोई infection है sexually transmitted disease है तो testosterone कम है तो definitely हमने बाहर से testosterone देना चाहिए क्योंकि testosterone कम है तो मालूम पढ़ता है इसको थकान आ रही है व्यक्ति को सेक्सट्रावी कम है इच्छा कम है concentration कम है लक्षे एकाग्रण ही होता है ऐसा रखता है कि इसकी जान निकल गई है मतलब थकान आ रही है बहुत जल्दी बुड़ा हो गया ऐसा लगता है तो definitely उसका इलाज करना जरूरी है और बाहर से या दिवाले टेस्ट्रों दिटेते हैं तो उसमें स्कीन पैके से मूं में रखने वाले ड्यॉप से मुह में रखने वाले कैशे से गँंस को चिपक जाते हो फिर इंप्लांट से टेबलेट से इंजेक्शन से अलग-अलग तरह कि टेस्टोस्तिरोन बाहर से दे सकते हैं और टेस्टोस्तिरोन की लेवल सम बढ़ा सकते हैं और उससे यह फैदा दिखाए देता है तुरन तो डेफिनेटली वो कम समझके उसका तो इलाज करना कंटीनियो करना ज़रूरी है य प्रोस्टेटिक हाइप tänker हो सकता है और स्निप में एपनिया आता है स्निप में हृता कि आदमी सो रहा है और बिच में सांस रुख जाती है यह ऐर फिर एक दम जो डेंग और फिर से नहीं करलकर देंगा वह एपनिया वह एक सिलीप थैसलीपनिया है तो वह सकता है क्शूर सिटेंग बोगदा नेवल कम दूंसे यह वह में लोग independence इसलिए ब्लड की करनूट रिपोर्ट लेना है और व्लड की डिरिपोर्ट लेते लेते से टीट्मेट से जाना है दोनों पहल्स चमूब से एक यह करना है। बहुत ज्यादा बढ़ी तो बहुत नॉर्मल में रहना ज़रूरी है और नॉर्मल रहते हैं तो कोई प्राब्लेम नहीं है लोग बोलते हैं कि इरेक्टाइल डिस्फंक्शन होगा है मतलब लिंग में कठरता नहीं आ रही है तो इसका मतलब टेस्ट्रोस्ट्रोन लोग से एक लोग उनको शेर करो स्पेशली उमर जिनकी ज्यादा होगे उनको शेर करो वो टेस्ट कर सकते हैं सिर्म टेस्ट्रोस्ट्रोन लेवल्स और वह अपनी लेवल ठीक कर सकते हैं थैंक्यू बेरे मच्छ